Hello everyone, मैं हूँ जैश राजगोर और स्वागत है आप सभी का इस नए interesting YouTube वीडियो में दोस्तों हम पढ़ रहे हैं Class 10th का History and Political Science और आज हम शुरू करने जा रहे हैं Political Science का Chapter No.1 Working of the Constitution और ये है Lecture No.1 तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जरूर से सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन दबाईए क्योंकि यहाँ आपको लगातार ऐसे ही informative वीडियो मिलते रहेंगे दोस्तों पिछले कुछ वीडियो के अंदर हमने History का Chapter No.1 और 2 कंप्लीट कर दिया है तो आप जरूर उन वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक के साथ जाकर के देखिए या आई बटन उपर प्रेस करते हैं तो वहाँ पर भी आपको वीडियो मिल जाएंगे आप प्लेलिस में जा सकते हैं दोस्तों वहाँ पर History Geography के भी वीडियो आपको मिल जाएंगे तो दोस्तों चलिए बिना देर की आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं जहां हम पढ़ने जा रहे हैं इसे समझने की कोशिश हम इस चाप्टर में करने वाले हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों कुछ खास बाते मैं आपको बता दूँ यहाँ पर जैसा कि मैंने कहा डॉक्टर बाबा सहेव अंबेडकर इन्होंने हमारा समविधान जो है रूल्स और रेगुलेशन होंगे उसे हमें जो है फ्रेम आउट करना था और वो जब फाइनली हमने कर लिया तो हमने 26 जनवरी 1950 को हमारा जो है Constitution जो है अडॉप्ट कर लिया तो दोस्तों उसी के बारे में यहाँ पर इस चाप्टर में हम जानने वाले हैं यानि इस समय के बाद से जब भी देश के अंदर सरकारें बनी हैं तो हर सरकार में यही कोशिश की है और उन्हें करना ही है that they have to follow and abide by the principles written in the Constitution जो भी समविधान में लिखा है उसी के आधार पर सरकारें चलेगी उसी के आधार पर देश चलेगा और सरकारें अपनी योजनाएं अपनी policies जनता जनार्धन के लिए उसी प्रकार बनाएंगे In this chapter we will take a brief overview of the wide ranging nature of Indian democracy, भारतिय डेमोकरसी हमारा जो डेमोकरसी है वो एक विशाल डेमोकरसी है, सबसे बड़ा डेमोकरसी है इस दुनिया का तो इसके अंदर क्या variety of ranges है, क्या-क्या अलग-अलग चीज़ें हैं इसके अंदर वो सभी को Constitution में कैसे जगा दी गई है, वो समझने की कोशिश करेंगे ये सारी बातें जो है, Constitution के जरीए कैसे लाए गया है, ये सारी बातें जो है Constitution के जरीए कैसे बदली है, इनके बारे में हम चर्चा करेंगे दोस्तों, मुख्यता, इस चाप्टर में working of the Constitution के अंदर तीन important principles के बारे में हम discussion करने वाले हैं, namely democracy, social justice और judicial system, these are the three important things which we are going to study in this चाप्टर जी हां, तीन important चीज़े, democracy, social justice और judicial system इन ही तीनों पर focus करके constitution बनाया गया है, कि भाई हमारा देश एक democratic republic होगा और ये कोई भी राजा महराजा के अंदर नहीं चलने वाला है, कोई भी यहाँ पर autocracy नहीं करने वाला है यहाँ पर एक democracy की तरह हम देश को चलाएंगे अंग्रेजों के जाने के बाद और इसी के बारे में constitution के अंदर बहुत सारे अधिकार हमें दिये गए हैं दूसरी बात दोस्तों, social justice यानि सामाजिक नयाय मिलना बहुत ज़रूरी है उसके बारे में भी constitution में बहुत सारी चीजें mention की गई है कि कानून के सामने सभी equal होंगे, social justice सभी को मिलेगा इसके बारे में यहाँ पर चर्चा की गई और आखिर में दोस्तों, judicial system अगर कोई rules, regulations जो constitution में लिखे गए हैं उन्हें follow नहीं करता है, तो judicial system बनाया गया है जिसके जरीए कानून का पालन करवाया जाए हर वर्ग से, हर शेत्र में और इसी को judicial system के जरीए हमें समझने की कोशिश हम यहाँ पर इस chapter में करने वाले हैं तो दोस्तों, working of the constitution में, we will be focusing on democracy, social justice and judicial system आज की इस वीडियो में हम democracy और उसके अंदर जो जो अलग-अलग गठक हैं उन्हें समझने वाले हैं चलिए शुरू करते हैं, जी यहां दोस्तों, democracy कुल मिला करके चार important points या हम sections कह सकते हैं, जो democracy के अंदर हमें पढ़ने हैं इन चारों को अच्छे से समझने के लिए, अच्छे से याद रखने के लिए और लिख करके अच्छी तरह से practice करने के लिए हमारा short code है Dr. PR जी हां दोस्तों, Dr. PR यानि D से decentralization of democracy इसके अलावा, right to information, that is RTI 2005 और PR यानि political maturity, right to vote political maturity, right to vote, political maturity and right to vote तो इस प्रकार, democracy का जो सबसे important principle है उसके अंदर ये चार sections है, या हम कह सकते हैं चार important short notes, जो हमें पढ़ने हैं Dr. PR, decentralization of democracy, right to information, political maturity and right to vote चलिए, हर एक point को आप बारिगी से समझ लेते हैं तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम तीन important principles के उपर इस पूरे चाप्टर में focus करने वाले हैं उन्ही में से पहला principle है democracy, चलिए अब democracy के अंदर ये जो चार important points हैं इन्हें समझ लेते हैं बारिगी से सबसे पहले DR, PR यानि Dr. PR के अंदर D से decentralization of democracy या दोस्तों ये शब्द ही अपने आप में answer है decentralization का मतलब ही होता है कि भाईया हमें centralization यानि concentration of power नहीं करना है हमने समझधान के जरीए एक clear cut कर दिया है कि ये राजाशाही या तानाशाही नहीं होगी ये जनता की सरकार होगी और इसी को कहेंगे decentralized democracy जहांपर किसी एक के हाथ में कभी भी सारा power नहीं होगा क्योंकि अगर सारा power हमने किसी एक के हाथ में दे दिया तो वो इस power का misuse कर सकता है और वही तो हम नहीं चाहते थे क्योंकि जैसे आजादी के पहले हमने देखा मुगल साशन हो या उसके बाद Britishers हो सभी के हाथ में concentration of power होनी की वज़े से उन्होंने हमारा बहुत ज़्यादा exploitation किया और ये अब ना हो इसलिए सम्विधान के अंदर ये सबसे important बात कही गई है Decentralization of power is central to democratic government Decentralization controls the misuse of power underline कर लीजेगा दोस्तों misuse of power को control करता है and also it creates opportunities for political participation for the common people यानि आम जनता के लिए participate करने का political participate करने का politically उनके लिए धरवाजा खोलता है दोस्तों राजा शाही के टाइम पर या ताना शाही के अंदर कभी भी जनता से पूछा नहीं जाता है जनता से राय नहीं ली जाती है जनता का opinion नहीं समझ में आता है सिर्फ और सिर्फ जो राजा कह देता है वही हो जाता है लेकिन politics जब democracy की ओर बढ़ती है और decentralization of democracy का होता है तब जनता को भी opportunity मिलती है कि वो चुन सके उसके लिए क्या सही आज हमारा local नगर से वक तक हम चुनते हैं आज प्रधान मंत्री तक हम चुनते हैं हम वोट देते हैं और हमारे वोट के अंदर वो ताकत है जिसके जरीए हम चुनने का अधिकार पाते हैं और वही यहां पर decentralization of democracy के जरीए कहा गया है that the directive principles of state policy include the provision for democratic decentralization one such important provision is regarding empowering the local self-government making genuine democratic governance a reality यानि हमारी महानगर पालिकाएं हों local gram panchayat हों सभी को local self-governing अधिकार दिये गए हैं अपने शेत्र को अच्छा खुशाल डेवलप्ट बनाने के लिए और उन्हें काफी अच्छे से चीजों को implement करने के लिए भी अधिकार दिये गए हैं after independence several attempts were made towards democratic decentralization यानि निरंतर लगातार आजादी के बाद से ही ये कोशिशें चलती रही कि democracy को decentralized रखें और ज्यादा से ज्यादा जो है local self-government को हम बढ़ावा दें yes, one such important attempt is the 73rd and 74th amendment to Indian constitution amendment का यहाँ पर मतलब समझ जाए कि constitution तो dynamic बनाया था और बाबा साहिब अंबेड कर जो थे हमारे उन्होंने इस constitution को बनायागी कुछ इस प्रकार की भईया जरूरत के हिसाब से आने वाले PD के हिसाब से generations के हिसाब से हम इसमें थोड़े बहुत amendments यानि changes यानि बदलाव भी कर सकें तो हमने 73rd और 74th amendment जो किया इंडियन constitution में इसके तहट हमने constitutional status दिया local self-governing institutions को यानि जो local bodies होती है महानगरपाली का या ग्राम पंचायत या कोई भी local self-governing institutions इन्हें हमने समवैधानिक अधिकार दिये और उनके powers को बढ़ाया आज हम देखते हैं कि ये local महानगरपाली का है ग्राम पंचायत जो होते हैं ये अपने level पर भी कई निरने लेते हैं लोगों के hit में लोगों के भलाई के लिए तो ये तभी वो कर पाते हैं जब उन्हें वो अधिकार समविधान से मिला हुआ है और इसी को कहते हैं decentralization of democracy दोस्तों लंबा चोड़ा paragraph जरूर है लेकिन points to remember में याद रखी अगर ये दो points अच्छे से आप याद रख लें तो own words में आसानी से इस answer को आप present कर पाएंगे points to remember में सबसे पहली बात decentralization क्या करता है तो it controls the misuse of power and creates opportunity of political participation yes my dear students क्या करता है control करता है क्या misuse को controls misuse controls misuse controls misuse of power and क्या करता है create करता है boss क्या create करता है opportunity create करता है political participation की common people के लिए इसके लावाद दूसरा important part जो है आप याद रखेंगे यहाँ पर कि 73rd और 74th amendment में क्या हुआ था तो यहाँ पर हमने constitutional status दे दिया local self-governing institutions को और उनके powers को increase कर दिया तो उमीद करता हूँ दोस्तों DR PR यानि डॉक्टर PR के अंदर पहला D आप समझ गया होंगे decentralization of democracy चलिए बढ़ते हैं आगे अगले point के और जहाँ यह हमारा आगला point है right to information हमें हर चीज जानने का अधिकार है क्योंकि हम हैं इस देश के नागरिक हम ही तो चुनने वाले हैं नेताओं को हम ही चुनने वाले हैं प्राइम मिनिस्टर को हम ही चुनने वाले हैं हमारे local नगर सेवक को तो वो क्या करता है वो कैसे पैसे use करता है हमारे दिये हुए हमारे taxes से भरे हुए उनका हर एक कच्चा चिठा हमारे पास होना चाहिए और वही है right to information, right to information के जरीए communication होता है, transparency develop होती है सरकार क्या कर रही है, वो जनता को हमेशा पता होता है हम पूछ सकते हैं कि वह या कैसे किया, क्यों किया, कितने पैसे लगे everything is our right to get informed हमारा अधिकार है कि हम हर एक छोटी बड़ी गतिविधिया जो देश में हो रही हैं उसके बारे में जाने और इसके लिए आप RTI फाइल कर सकते हैं और उसके जरीए आपको उत्तर सरकार उसका दे सकती है citizen empowerment is the essential condition of democracy, it is necessary to create opportunities for citizens participation and interaction with the government यानि सरकार से जब तक समवाद नहीं होगा, तब तक आपको clarity कैसे मिलीगी, आपको पता कैसे चलेगा, किस दिशा में देश चल रहा है तो अगर development हो रहा है या नहीं, आपको पता होना चाहिए तो इसके बारे में आप RTI यानि right to information का इस्तमाल करते हुए आप सरकार से जवाब मांग सकते हैं और सरकार को जवाब देना ही पड़ेगा Increased communication between citizens and government helps in strengthening democracy and in building a relationship of trust between them यानि इसके जरिये एक trust build होता है, भरोसा निर्मान होता है कि हाँ, सरकार हमारे हित में ही काम कर रही है सरकार कुछ छुपा नहीं सकती है, सरकार कुछ illegal नहीं कर सकती, सरकार के मन में भी ये डर रहेगा कि यार जनता कभी भी सवाल पूछ सकती है ये अधिकार हमने right to information के जरिये, RTI के जरिये 2005 में दिया citizens have a right to know about the functioning of the government the government of India gave the right to information to the citizens of India to ensure transparency and accountability ये दो शब्द को underline कर लेना, क्यों ये right to information बनाया गया, क्यों ये RTI बनाया गया so that there is transparency and accountability, transparency and accountability transparency and accountability, ये दो words बहुत इपरेंसी या नहीं कुछ भी छुपा के नहीं करना है बताना है भाई क्या कर रहे है और accountability मतलब तुमको जवाद देना पड़ेगा, अपन जणता है, अपन पूछेगा तुमको बताना इच पड़ेगा, भाई, तुम हमारे पैसे से काम कर रहे है तो ये बहुत ही simple है, transparency and accountability which are the hallmarks of good governance यही तो अच्छी government की निशानी है right to information has made the government more transparent and has reduced the element of secrecy in the working of government यानि इस right to information के जरिए जो छुप छुपा कर घोटाले हो जाते थे ना उसका element थोड़ा सा कम हो गया है यहाँ पर दोस्तों points to remember में दो important बातें आपको हमेशा याद रखनी है right to information से related कभी भी exam में question आए तो यह दो points उसमें जलक नहीं चाहिए सबसे पहला to create communication between people and government क्यों बनाया गया तो to create communication between people and government इसके अलावा right to information came as an important act which brought transparency and accountability transparency and accountability आखिर में दोस्तों याद रखिये right to information has made the government more transparent इसके जरिए क्या हुआ है तो government काफी पारदर्शिता वाली हुई है transparent हुई है and has reduced the element of secrecy in the working of government तो उमीद करता हूँ दोस्तों दूसरा point यहाँ पर डॉक्टर पी आर के अंदर आर से right to information आप समझ पाया होँगे चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले point की और हमारा अगला point है political maturity जी आँ दोस्तों political maturity ये बहुत ही important होती है याद रखिए सिर्फ democratic nation होने से कुछ नहीं होता ये बहुत जरूरी होता है कि आप में political maturity भी आ जाए democracy सिर्फ नाम का representative structure बन के ना रह जाए बलकि आपके life में भी democratic values होने बहुत जरूरी है दूसरों को भी उतना ही बोलने का अधिकार है जितना आपको है जब ये आप मानना शुरू कर दें तो आप समझ जाएए कि आप में democratic values आ चुके हैं हर किसी के opinion की respect करना और सभी democratic principles को follow करना यही होती है political maturity yes democracy does not merely imply a representative structure सिर्फ एक structure democracy नहीं होता the essence of representative system is to integrate the principles of democracy in actual practice सही मायने में democracy जब actual practice में होगी तभी तो वो एक अच्छी democracy होगी successful democracy होगी और कुछ हद तक भारत काफी हद तक मैं कहूंगा कि एक successful democracy इस दुनिया में उभर कर आया है once this is done democracy becomes an integral part of the political life of the society according the Indian people have direct representation in the parliament हमारे यहाँ पर direct representation है हम वोट करते हैं और वोट से जीते हुए लोग ही पार्लेमेंट में जा करके बैठते हैं और निरने लेते हैं इसके अलावा पार्लेमेंट हो state legislature हो या local government यहाँ पर भी हमारे चुने हुए लोगों को ही हम मौका देते हैं काम करने का holding free and fair elections is an also important part at regular intervals पाथ साल में अपने देश में election होता है free, fair होना बहुत जरूवी है in elections का यहाँ पर एक बात आपको note करनी चाहिए कि किसी भी election में जनता से पैसे नहीं लिये जाएंगे ना ही उनको डरा के धमका करके vote देने के लिए कहा जाएगा यह बहुत important essence होता है democracy का India is a successful democracy और यही बातें indicator हैं कि India is a successful democracy है क्योंकि यहाँ पर free or fair elections जो है regular intervals पर होते रहते हैं the increasing participation of the people in the political process and political competition shows that Indian democracy has become successful to a great extent यानि हम देखते हैं हर साल जब भी election होते हैं 4-5 सालों में जब भी election होते हैं अलग-अलग जगाओं पर अलग-अलग राज्यों के हो या देश भर के हो तब हम देखते हैं कि political participation अब लोगों का बढ़ता जा रहा है you are work भी अब vote देने के लिए निकल कर जाता है voting करता है और इससे ही पता चलता है कि भारत एक successful democracy बन रहा है इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर अगर मैं कहूं points to remember तो once again there are two points which you need to write in the answer essence of democracy का आपको मतलब लिखना होगा it is to integrate the principle of democracy in actual practice मतलब सिर्फ structure ही democracy नहीं होता उसे जिंदगी में उतारना actual practice में डालना की democracy होता है इसके अलावा Indian people have direct representation इंडिया में क्या होता है तो यहाँ पर direct representation होता है parliament में, state legislature में या local government में इसके अलावा आखरी में आपको तीसरा point याद रखना है Indian democracy has become successful to a great extent यानि यह bonus point में आप याद यहीं रखेंगे कि boss India जो है एक successful democracy है और तेजी से आगे बढ़ रहा है चलिए बढ़ते हैं आखरी point क्यों Dr. PR के अंदर आखरी point है right to vote हमें समविधान ने, हमारे constitution ने अधिकार दिया है vote करने को और यह सबसे बड़ा power है यह सबसे बड़ा अधिकार है vote करके हम चुन सकते हैं हम elect कर सकते हैं हम select कर सकते हैं उन्हें जो हमारे behalf पर देश को चलाएंगे क्योंकि हम अपनी life में busy हैं हमारे life में हमारे कामों के अंदर busy हैं हमारे behalf पर काम करने के लिए हम चुनते हैं and that is what is right to vote the Indian constitution had made the provision of right to vote for adults यहाँ पर हमने सभी adults को adult suffrage के माध्यम से सभी 18 वर्ष के उपर के आयू के जो लोग हैं उन्हें voting करने का अधिकार दिया है दोस्तों इसकी कहानी कुछ इस प्रकार है in the pre-independence period अगर आजादी के पहले की बात करें तो several essay provisions थे जहाँ पर restrictions लगाया जाते थे रोक टोक थी बहुत सारे वर्ष को voting करने का अधिकार नहीं होता था यह सारी बातें आजादी के पहले होती थी जैसे ही आजादी मिली हमने खुद का संभधान बनाया और संभधान के तहत हमने सभी adults को vote करने का अधिकार दिया सारे discrimination जाती पाती के discrimination हो या cast and creed के हो या male female के हो सभी भेदभावों को सभी discrimination को निकालते हुए सभी को equally vote देने का अधिकार हमने दिया adults को voting करने का अधिकार दिया शुरुआत में दोस्तों यह जो provision बनाया गया इसमें 21 साल यानि 21 years की age जो है limit रखी गई थी 21 के ऊपर जो भी होगा वो vote दे पाएगा लेकिन जैसे जैसे समाई की मांग थी और population हमारा बढ़ रहा था young minds को young और युवा लोगों को इस process से जोड़ना भी जरूरी था और इसी लिए इस age को 21 से 18 कर दिया गया Yes, all such provisions were cancelled after independence and Indian constitution guaranteed adult suffrage by giving the right vote equally यानि सभी को अधिकार आजादी के बाद vote करने का मिला और वो किसे मिला तो to both men and women above the age of 21 years. The voting age was later reduced from 21 to 18 which gave opportunity of political participation to the young generation in India यानि UAPD को भी अब voting के process में हिस्सा लेने का एक बहुत important opportunity मिल गया Yes, my dear students, such provisions have made India the largest democracy in the world आज हम दुनिया की सबसे बड़ी democracy है और सिर्फ quantity wise नहीं, quality wise भी हम एक बड़ी democracy बने है This change is not quantitative but also qualitative as new political parties are emerging, आज हम देखते हैं, कई political parties जो हैं हमारे देश में बन रही हैं, नई विचारधाराओं के साथ, अलग-अलग विचारधाराओं के साथ और यही एक evidence है, कि भाया हमारे देश में लोग politics में अभी भी आना चाहते हैं, आते हैं और नई सोच के साथ, नई विचारधारा के साथ development की और बढ़ना चाहते हैं This change is not only quantitative but also qualitative as new political parties are emerging with the active support of young voters, these parties represent various expectations of people and compete in the political sphere, तो उमीद करता हूँ दोस्तों, यह आकरी point, doctor PR में right to vote आप समझ पाया होंगे, points to remember में तीन important points, सबसे पहले तो pre-independence बहुत सारे restrictions ते याद रखिए pre-independence period, there were many restrictions on voting rights, दूसरा point याद रखिए, post-independence, यहाँ पर आदा, तो post-independence, all such provisions were cancelled, और उसके बाद आपको याद रखना है, तीसरे point पे, any constitution ने क्या किया, तो उसने guarantee दी, adult suffrage के माध्यम से, right to vote का अधिकार दिया, सभी को पहले 21 साल से उपर को यह अधिकार था, उसके बाद इससे reduce करके 18 years कर दिया गया, तो उमीद करता हूँ दोस्तों, चार important points democracy, नाम के इस सबसे important principle हमारे constitution में, जो लिखा गया है, डॉक्टर बाबा साहिब, अमबेड कर द्वारा, और इसी के चार important features हमने democracy के अंदर देखे, यह कुछ इस प्रकार short code है, डॉक्टर पी आर, यानी DRPR, D से decentralization of democracy, R से right to information, यानी RTI 2005, इसके अलावा political maturity और R से right to vote, तो उमीद करता हूँ, दोस्तों, यह पूरा answer आप लिख करके practice करेंगे, कुछ भी doubt हो, तो आप मुझे पूच सकते हैं personally, comment करके भी पूच सकते हैं, आपको मैं Instagram पे भी मिल जाओंगा, ID है Rajgore Jayashvee, दोस्तों, आज अम बात करें social justice and equality की, तो याद रखिए social justice and equality are the important objectives of our constitution, the constitution has given the guidelines, that is about participation of the common people, यानी कही न कहीं यह जरूरी है देश के अंदर की हर किसी को एक समान मौका, एक समान अउसर एक समान opportunity मिले, साथी साथ, सभी के साथ equal विहवार, equal treatment हो, किसी के साथ भेदभाव ना किया जाए, on the basis of caste, creed, discrimination on the basis of gender, ये सारी चीज़ों को दूर करना ही हमारा constitution सिखाता है, everyone is equal in front of law, ये एक महत्वपूर्ण चीज हमारे समविधान ने हमें सिखाई है, और इसी के बारे में इस वीडियो में हम चर्चा कर रहे हैं, दोस्तों जब बात करते हैं हम social justice और equality की आज, तो ये चार important points है, जो आपको अच्छे से पढ़ने हैं, अच्छे से exam में present करने हैं, इनी से related, कोई भी short note या एक छोटा सा answer आपके board exam में पूछा जा सकता हैं, हमारा short code इन चारो points को समझने के लिए और याद रखने के लिए है, TPL, जी यहां दोस्तों, TPL में T से the schedule cast and tribes, that is prevention of atrocities act, P से दो points जहाँ policy of reservation of seats, इसके अलावा provision for minorities, और आखिर में laws relating to women and provision for representation, basically TPL के जरिए हम सामाजिक जो justice है, उसकी बात करने वाले हैं, और कैसे एकता बनाये रखने की कोशिश हमारा समझने वाले हैं, इसके बारे में समझने वाले हैं, तो चलिए, एक एक point को बारी की से समझ लेते हैं, आज हम पढ़ रहे हैं, social justice and equality, और आंसर का नाम TPL, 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 तो चलिए, पहला point देखते हैं, the schedule caste and tribes, prevention of atrocities act, दोस्तों, हमारे देश के इध्यास को अगर खंगाल कर देखें, तो कहीं न कहीं बहुत अत्याचार, बहुत भेदभाव, schedule caste और tribes के साथ हुआ है, यह जो पिछडी जाती के लोग हैं, इनके साथ बड़ा दुर्वेवार हुआ, ब्रामन, हरीजन, उची जात, नीची जात के नाम पर कई भेदभाव किये गए, और इसी लिए बहुत ज्यादा तुष्टी करण देखा गया, जहां पर अत्याचार को रोकने के लिए कानून बनाया गया, अगर कहीं पर भी शेडूल कास्ट या पिछडी जाती के लोगों पर अत्याचार हो रहा है, तो उसे रोकने के लिए ये कानून सक्त से सक्त रूप में लाया गया, यानि अगर कोई भी अन्याय या दुर विहवार करता है, इन शेडूल कास्ट या शेडूल ट्राइब के या ओवी सी जाती के लोगों पर तो फिर उसे कड़ी से कड़ी सजा देने का प्रावधान यहाँ पर बनाया गया है, तो TPL के अंदर पहला point दे स्केडूल कास्ट और ट्राइब्स जहां पर प्रिवेंशन अफ अट्रोसिटीज आक्ट बनाया गया ताकि अट्रोसिटीज यानि अत्याचार को रोका जा सके, बढ़ते हैं दोस्तों, आगे अगला point है P से Policy of Reservation of Seeds, दोस्तों जो लोग उपरी कास्क से बिलॉंग करते थे, जो उंची जात सो कॉल्ड से बिलॉंग करते थे, उन्हें तो भईया आसानी से मौके मिल जाते थे, पैसो के दम पर उन्हें कहीं न कहीं नौकरिया मिल जाती उन्हें कहीं न कहीं admissions मिल जाते थे, लेकिन जो विचारे गोर गरीब थे, जो कहीं न कहीं अन्याय को स्फेस कर रहे थे, उनके लिए equal opportunities नहीं थी, और इसी लिए श्री बाबा साहिब अंबेड करके इस संविधान के अंदर, बनाय हुए संविधान के अंदर ये कोशिश की और उसी के तहत, policy of reservation of seats को लागू किया गया, इसके जरीए कुछ कोटास बनाये गया, कुछ special reservation आरक्षन बनाये गया, जिसके जरीए उन लोगों को भी जो deprived है, जिनके पास उतनी मौके या उतने opportunities नहीं है, उन्हें भी equal opportunity दी जा सके, फिर वो government offices में हो, jobs के लिए हो, या schools, colleges में admission के लिए हो, yes, policy of reservation of seats is meant for those section of society who have been deprived of opportunities for education and employment for a long period of time, जो मैंने शुरुवात में भी कहा, इतियास को अगर खंगाल कर देखेंगे, तो भईया, बहुत ज्यादा दुर्वेहवार इनके साथ हुआ था, तो अब उसकी भरपाई करने का मौका जब आया, constitution हम खुद का बना र reserved for scheduled caste and scheduled tribes, there is also provision of reservation of seats for other backward caste, यानि जो other backward classes है, OBC है, scheduled caste या scheduled tribes है, इन्हें equal मौका मिले, इसके लिए आरक्षन यानि reservation का प्रावधान यहाँ पर हमारे सम्विधान में बनाया गया, दोस्तों देखें, यह पूरी कोशिस इसी के लिए है कि social justice और equality बरकरार है, देश के अंदर सभ अधी को समान opportunities मिले, equal मौका मिले, और इसी लिए यह policy of reservation of seats उन्हें उपर लाने की कोशिश करता है, जो बहुत ज्यादा पीछे रह गए हैं, जो जिनके साथ बहुत ज्यादा अत्याचार हुआ है, और उन्ही को एक मौका देने के लिए, समानता लाने के लिए policy of reservation of seats का इस् ज्याद रखिए दोस्तों, जो ज्यादा है, वो majority, जो कम है, वो minority, अपने देश की अगर बात करें, तो यहाँ पर हिंदूस की majority है, और जो हिंदूस के अलावा दूसरे है, वो minority में, तो कही न कहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, कि किसी majority को ही सारे फाइदे मिल रहे हैं, democracy वही जिनकी population कम है, उनके लिए भी हम provisions बनाएंगे, so that वो left out feel न करें, ऐसा नहीं न होना चाहिए, इसी लिए, provision for minorities constitution में लाया गया, the Indian constitution has made several provisions for the protection of minorities, इसके साथ, the government has adopted several policies for minorities to provide them the opportunities for education and employment, यानी काम भी मिलेगा और पढ़ाई भी बहुत अच्छे से अच्छे जगा पर हो पाएगी, the Indian constitution prohibits discrimination on the basis of caste, religion, race, language and region, यानी कोई भी प्रकार का भेदभाव बर्दाश नहीं होगा, फिर वो जाती पाती का हो, धर्म का हो या language के आधार पर किया गया भेदभाव हो, all is prohibited by the law, yes, this is a comprehensive provision for minorities which fundamentally protects their right to equality, इस प्रावधान के जरिये, समिधान के अंदर एक अधिकार, एक right दे दिया गया है, हर किजी को कि भईया, आप भी उतने ही देश के नागरीग हैं, जितना majority वाला है, तो आपको tension लिनी की ज़रुवत नहीं है, आप इसी देश के नागरीग हैं और आपको सभी अधिकार मिलेंगे, equal opportunity मिलेगी, equal मौका मिलेगा, आपको education में, आपको employment में वड़ने का मौका दिया जाएगा, yes my dear students, their right to equality, freedom right against exploitation and cultural and educational rights, तो इस प्रकार PPL में P से provision for minorities, बहुत सारे प्रावधान, बहुत सारी सुविधा हैं, यहाँ पर minorities के लिए भी हमने constitution में बना दी, इसके अलावा दोस्तों अगर आखरी point की बात करें, तो यहाँ पर एक बहुती important चीज की गई, जो कि सालों से हमारे देश में होता आ रहा था, against women, उतना ज्यादा empowerment नहीं था, उतना ज्यादा मौका या opportunities, representation, नितुर्तव जिसे हम कहते हैं, वो महिलाओं को नहीं मिलता था, तो यहाँ पर यह कोशिश की गई, laws relating to women and provision for their representation, constitution में ऐसा ही बनाया गया rule, कि जि इसके जरिये महिलाओं को automatically, जो मौका है, वो मिले, उनको politics में भी representation मिले, उन्हें education में भी मौका मिले, कई जगाओं पर schools में भेजा ही नहीं करते थे, तो वो भी भेजा जाना लगे, इसके अलावा, jobs वोगरे नहीं provide करते थे, jobs अगर मिलती थी, तो males से कम salaries देते थे, यह स consideration the problems of women, several policies have been adopted at national and international level to remove illiteracy among women and to make available opportunities for their development, यानि अगर पढ़ेगी महिला, तो बढ़ेगी महिला, उसे पढ़ाया जाएगा, तभी तो वो बहुत आगे बढ़ पाएगी, और यही opportunity पहले नहीं दी जाती थी, सम्विधान में अधिकार दिया गया कि हर महिला पढ़ाई कर सकती ह हर महिला को अधिकार है शिक्षन हासिल करने का, और इसी लिए दोस्तों उन्हें education की equal opportunities मिले, यह कोशिश इन काईदों के जरिए, इन rules के जरिए constitution के अंदर की गई, the right to have an equal share in the property of father and husband, जी हाँ, यह exploitation बहुत होता था, बहुत जादा अत्याचार phase करना पढ़ता था, तो यह right बनाया गया, यह equal law बनाया गया, कि भईया महिला को उतना ही अधिकार होगा, property के अंदर, जायदात के अंदर, जितना बच्चे को होने वाला है, यानि कोई बेटा यह नहीं बोलेगा, यह मेरे बाप की property है, मैं उसका अधिकारी हूँ, ऐसा नहीं, जितना तु अधिकारी ह उतना ही तुरी बेहन को भी अधिकार दिया जाएगा, इसकी अलावा similarly, जैसे father की property में equal हिस्सा बेटी को मिलने वाला है, उतना ही husband की property में भी मिलेगा, डावरी prohibition act हमारे देश में दहेज की प्रथा थी, और आज भी कई जगों पर देखा जाता है, लेकिन इसे illegal पूरी त भारत होना चाहिए, दहेज की प्रथा बंद होनी चाहिए, इसलिए ये act बनाया गया, डावरी prohibition act, again sexual harassment also, sexual harassment के लिए भी एक काईदा बनाया गया, एक rule बनाया गया, जिसके जरीए इसे भी रोका जा सके, domestic violence होता था, घर पे दारूपी के husband आता है, मारता है, बीवी को, बह domestic violence में होती है, उसके खिलाफ भी act बनाया गया, ये सारे rules, ये सारे law इसलिए बनाया गया, ताकि महिलाओं को प्रोटेक्ट किया जा सके, उनके rights को, उनके अधिकारों को प्रोटेक्ट किया जा सके, yes, domestic violence prohibition act are some important provisions which create a favorable environment for protection of freedom of women and securing their development, तो इस प्रकार दोस्तों, आज हमने जहां अंसर TPL, जहां TPL के अंदर the scheduled caste and tribes, that is prevention of atrocities act, इसके अलवा P से दो point, policies of reservation of seats and provision for minority और आखिर में TPL के अंदर laws relating to women and provision for representation, तो उमीद करता हूं दोस्तों, जब बात आती है role of judiciary की, तो ये बहुत जरूरी है कि बहुत जुदीशल सिस्टम टॉप पर रहे और हमेशा नजर एक पैनी नजर रखे कि बहुत कहीं constitution पर कोई भी आज तो नहीं आ रही, किसी भी तरीके का rules का नियम का उलंगन तो नहीं हो रहा और यहां पर ही judiciary का role बहुत महतुपूर हो जाता है, जिस तरह से एक exam का डर होता है और वो डर ही हमें पढ़ाई करने पर मजबूर करता है, यह बहुत जादा महीन रखता है लोगों के दिलों में, डेमुक्रासी को जिन्दा रखने में. The judiciary in India has played an important role in strengthening democracy and helping to make towards achieving the objectives of social justice and equality. While interpreting the provisions of the constitution, the judiciary has always taken into consideration the fundamental objectives of constitution and also the intentions of the constitution makers. यानि दोस्तों, judiciary ने हमेशा ये ध्यान में रखा है कि भई अब बनाने वालों ने, सम्विधान, create करने वालों ने, लिखने वालों ने, सोच समझ कर हर चीज़ को लिखा है. और उनीका intention ध्यान में रखते हुए, इसके उपर पूरी नजर रखी जाती है कि कोई इसका उलंगन न करे, कोई rules, regulations का जो है bifurcation करते हुए, गलत तरीके से इसे present न करे. दोस्तों, यहाँ पर मैं कुछ खास बात आपको बताना चाहूँगा, सबसे important part होता है the basic framework of the constitution. जिया, basic framework, जिस तरह से घर के अंदर बहुत सारी दिवारें होती हैं, आप color change कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से furniture लगा सकते हैं, आप बदलाव तो करी सकते हैं, लेकिन दोस्तों आपको इजाज़त नहीं होती है pillars को छेड़ने की, जिया, अगर आप pillars को छेड़ेंगे, उस उसको हानी पहुचानी की कोशिश करेंगे तो पूरा घर दिखर जाएगा, बस उसी प्रकार से यहाँ पर हमारे देश में जो सम्विधान है, उसमें आप changes जरूर कर सकते हैं, उसको live और dynamic सा बनाया गया है, बनाने वालों ने, constitution makers ने, dr. बाबा साहिब अंबेड कर ने, इस का ध्यान रगती है, judiciary, yes, the constitution is dynamic, it is a living document, the constitution has to change according to changing conditions, and the parliament has to power, has a power to make those changes, यानि सारे अधिकार बदलाव करने के किसको दिये हैं, parliament को दिये हैं, क्योंकि parliament में कौन बैठता है, तो हमारे चुने हुए representators बैठते हैं, yes, my dear students, the judiciary has accepted this power of the parliament to make changes in the constitution, but, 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 जियां दोस्तों, सरकारों ने, parliament के अंदर जो भी कानून चेंज करने हैं, या नए कानून लाने हैं, उसके लिए प्रावधान है, supreme court ने, हमारी judiciary ने उसको माना भी है, लेकिन, एक important बात जो हमेशा parliament को ध्यान रखनी है, वो ये, the judiciary has taken a stand that the parliament while amending the constitution, cannot alter the basic structure of the constitution, यानि parliament बदलाव करना चाहें, तो कर सकता है, मगर basic framework को कभी भी alter नहीं करना चाहिए, जिस तरह मैंने कहा, आपको pillars को आप नहीं तोड़ सकते, pillars में आप बदलाव नहीं कर सकते, उसे change नहीं कर सकते, वरना पूरा घर नश्ट हो जाएगा, उसी प्रकार, यहाँ पर भी parliament को अधि जरूर है changes करने का, मगर वो basic framework को कभी change नहीं करेंगे, तो दोस्तों आपके दिमाग में सवाल आएगा कि यार यह basic framework होता क्या है, तो कुछ यहाँ पर understanding के लिए आपके बनाया गया है, हमारे textbook के अंदर ही, यह छोटा सा डबबा, और वहाँ पर कुछ important जानकारी दी गई है दोस्तों, Republican and Democratic form of government है, और उसे कोई भी तोड़ेगा नहीं, जी हाँ, हमारा देश जो है वो एक Republican और Democratic form of government चलाता है, यानि हम अपने समृधान को हमेशा follow करेंगे, और हमारी सरकार जो होगी, वो जनता की चुनी हुई सरकार होगी, इसे कोई भी छेड़ेगा नहीं, इसे को परकेटेड होगी, राज्य की अलग सरकार है, आप देख सकते हैं केंदर में चुनाव होता है, केंदर का लोक सभा का वहाँ पर अलग सरकार होता है, वहाँ पर अलग सरकार होती है, कई बार विधान सभा के चुनाव होते हैं, महानगर पालिकाओं के चुनाव होते हैं, त साथ ही साथ, sovereignty of the nation, यानि हम एक आजाद देश हैं, और इसे कोई ठुकरा नहीं सकता, आखिर में, secularism and supremacy of the constitution, हम secular हैं, धर्म निर्पेक्ष हैं, spiritual matters से हमारा कोई लेना देना नहीं है, हम किसी धर्म विशेश को महत्व नहीं देते, हम सब को समान और equal treatment देते हैं, कई बार उतार चड़ाव आते हैं और इसी लिए, तारीक पे तारीक पे तारीक पे तारीक पे तारीक मिलती रहती है, मगर इंसाफ नहीं मिलता, दोस्तों आप सभी में ये नोट किया होगा, कि जुडिशरी हर कदम पर ये हमेशा notify करवाते रहता है, कि भईया, Constitution को follow कीजिए और Constitution के साथ ही रहिए, दोस्तों, आखरी point जो यहाँ पर mention किया गया है, वो ये कि judicial decisions भी बहुत महाँने रखते हैं, और इसी लिए, significant judicial decisions जो हमारे देश में लिए गए, वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, उसी के बारे में ये point हमें बताता है, दो प्रोटेक्शन प्रोवाइड तो देशन भाइड देश में बहुत जबरदस थी, उसको रोकने के लिए, राइट तु चिल्रेन का प्रावधान, राइट तु चिल्रेन का डेशन जो है, वो भी लिया गया, इसके अलावा protection of human rights, protection of the honor and dignity of women, महिलाओं के सुरक्षा के related decisions भी लिये गए, individual freedom, अभिव्यक्ति की आजारी जिसे हम कहते हैं, कि भाईया, हर किसी को बोलने का अधिकार है, freedom of speech है, वो अधिकार, इसके अलावा and tribal empowerment, जो tribes हैं, schedule tribes हैं, schedule caste हैं, जो पिछड़ी जाती के हैं, पिछड़े वर्ग के हैं, उन्हें भी समानता मिले, समान opportunities मिले, इसकी कोशिश भी की जाती है, judicial decisions अकसर ऐसे लिये जाते हैं, जो उन्हें भी empower कर सकें, these efforts have made the political process in India more mature, तो उमीद करता हूँ दोस्तो, role of judiciary आप सीख पाया हूँगे, समझ पाया हूँगे, जरूर इस chapter के notes बनाईएगा, इस chapter के अंदर हम overview अगर देखें, तो तीन महतुपूर मुद्धे हम सीख गए हैं, एक है democracy, दूसरा है social justice and equality, और तीसरा जो आज हमने देखा, role of judiciary. In this chapter, we took a review of the constitution, and the working of the government on the basis of the constitution in the context of Indian democracy. तो दोस्तो, अगले chapter में हम पढ़ेंगे election process के बारे में, और तब तक के लिए, आप बने रहेगेगा हमारे channel पर, कुछ भी doubts हो, तो मैं आपको Instagram पर मिल जाओंगा, मेरा ID है Rajgore Jayesh V. दोस्तो, आप हमारा Telegram channel भी join कर सकते हैं, तो दोस्तो, इसी तरह आपना प्यार बरकरार रखिएगा, हम मिलेंगे फिर एक बार कुछ और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए, do like, share and subscribe.